कैसे भी सभी प्यारे प्यारे बालकों, आप सबका स्वागत है आपके अपने channel T G T P G T Adda twenty four seven पे।
और जैसे कि अभी TGT PGT की वैकेंसीज आई हैं और लास्ट तीन चार महीने में देखा जाए तो यही वैकेंसीज बहुत ज़्यादा आ भी रही हैं। तो एक बार मैं आपको क्लियर कर देता हूँ क्या होता है TGT PGT. देखो, टीजीटी बोला जाता है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर को, अर्थात वो ग्रेजुएट टीचर जो कि ट्रेंड है। इसकी फुल फॉर्म ही आपको बता रही है, प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक, यानी वो टीचर जो ग्रेजुएट के साथ साथ ट्रेंड है। ट्रेंड कैसे होता है व्यक्ति? आपने ग्रेजुएशन कर ली किसी सब्जेक्ट में, ठीक, और उस सब्जेक्ट के साथ साथ आपने बीएड किया अपना कॉम्बिनेशन देख के। जैसे आपके पास साइंस का कोई सब्जेक्ट था ग्रेजुएशन में, तो आपने बीएड भी की साइंस के सब्जेक्ट के साथ। जैसे आपके पास हिंदी थी तो आपने बीएड में हिंदी लैंग्वेज के तौर पे ली हो। जैसे आपके पास सपोज करिए था भाई एसएसटी का कोई सब्जेक्ट था, तो आपने बीएड जो की हो एसएसटी के सब्जेक्ट में की हो, उसे बोल देते हैं ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर। अब आते हैं पीजीटी। पीजीटी का अर्थ होता है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर। यहां पर प्रशिक्षित होना यानी कि ट्रेंड होना जरूरी नहीं है। मैंने कहा जरूरी नहीं है, लेकिन क्या उसके बिना काम चल जाएगा, उस पर बात कर लेते हैं। आपको चाहिए होती है पोस्ट ग्रेजुएशन, ठीक। पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ साथ बीएड पे मैं प्लस लिख के, जैसे अखबार में नहीं आता नियम एवं शर्तें लागू, मैं वैसे करके छोड़ दे रहा हूं भाई, नियम नियम एवं शर्तें लागू। क्यों मैं नियम एवं शर्तें कह रहा हूं, इसकी नियम थोड़े अलग अलग हैं। जैसे अगर बात करें यूपी में एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे, कंपलसरी नहीं है, एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे। आरपीएससी में चाहिए, केवीएस में नहीं चाहिए। बात करें केवीएस का, वैसे अभी रूल्स बदलने वाले तो केवीएस को भी रहने देते हैं, केवीएस वाला पार्ट मैं छोड़ देता हूं। डी ट्रिपल एस बी देख लेते हैं। डी ट्रिपल एस बी में क्या है, या तो आपके पास बीएड हो या फिर आप साठ परसेंट के साथ आपने पास किया हो किसे, बारहवीं को, ग्रेजुएशन को और पोस्ट ग्रेजुएशन को, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन और पीजी आपने अपनी जो है वो की हो साठ परसेंट ज्यादा नंबरों से, तो डी ट्रिपल एस बी में जैसे ये है, ठीक। तो बीएड का बड़ा सा पेचीदा मामला है पीजीटी वालों के लिए, ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। टीजीटी में ग्रेजुएशन प्लस बीएड होना ही चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन में आपका वो सब्जेक्ट होना चाहिए। अच्छा, टीजीटी टीचर का काम क्या होता है? टीजीटी टीचर का काम होता है नौवीं दसवीं क्लास को पढ़ाना। कौन सी क्लास को पढ़ाना? नाइन्थ टेंथ को पढ़ाना। पीजीटी का काम होता है ग्यारहवीं बारहवीं को पढ़ाना। अब ये जो यहां पे tgt है इसे कुछ लोग छठी से दसवीं कंसीडर करते हैं, इसे कुछ जगहों पर छठी से दसवीं कंसीडर करते हैं। वैसे तो tgt का मतलब होता है नाइन टू टेन, मतलब आप ऐसे लेवल डिफाइन कर सकते हैं कि पहली से पांचवी प्राइमरी हो गया, पांचवी के बाद छठी से आठवीं को जूनियर बोल देते हैं, जिसे राजस्थान में लेवल टू के नाम से वैकेंसीज आ जाती हैं। ऐसे ही अगर बात करें हम अन्य जगहों पर, वहां पर ये लेवल अलग ही बना लिया है, अलग निकाल लिया है इसे। लेकिन जैसे दिल्ली है, दिल्ली में tgt की भर्ती आएगी, वो वैकेंसी छठी से दसवीं के टीचर के लिए होगी। वहां तो बड़ा पेचीदा सा मामला है, pgt वाले को नौवीं दसवीं भी पढ़वा लेते हैं और tgt वाले को भी नाइन टेंथ पढ़वा लेते हैं। मतलब वो डिपेंड करता है स्कूल प्रिंसिपल पर, जो वहां पर एच ओ एस होता है उस पर डिपेंड करता है कि वो कैसे उस चीज़ को मैनेज करना चाहता है। अब यहां पर आप एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा, जहां सिक्स टू टेंथ मानते हैं, जैसे दिल्ली में tgt का अर्थ सिक्स टू टेंथ है, तो वहां पर आपको पेपर टू पास होना जरूरी है टेट का। कोई आपने टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट पास किया हो, जहां का भी अब एग्जाम है उसके लेवल पे जो भी वो टेट लेते होंगे, जैसे दिल्ली में सी टेट चलता है तो सी टेट पेपर टू पास किया हो आपने। pgt ग्यारहवीं से बारहवीं के लिए होता है। छोड़ के हरियाणा को, हरियाणा को अगर छोड़ दें, हरियाणा में ये लोग मांगते हैं लेवल थ्री पास हो आप, लेवल थ्री टेट आपने पास किया हो वो हरियाणा टेट का। Point clear. H TET level three अगर आप हरियाणा में भरने जाते हैं, लेकिन बेफिक्र रहिए वैकेंसीज ये ग्यारहवीं से बारहवीं के लिए ही है। ये वैकेंसी छठी से दसवीं के लिए कुछ जगहों पर मानी जाती है, लेकिन कुछ जगहों पर प्योर नाइन टू टेंथ होती है। अब इसका नाम tgt का कई जगहों पर एल टी भी होता है। एल टी का मतलब होता है लाइसेंसी टीचर, ठीक, जो कि यूपी में वैकेंसी आती है जी आई सी में, मतलब गवर्नमेंट इंटर कॉलेजेस में, जहां पे इन्हें एल टी कहा जाता है, लाइसेंसी टीचर कहा जाता है। लेकिन pgt की मैं बात करूं तो pgt को कई जगह पर लेक्चरार भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लेक्चरार भी कहा जाता है। इसके अलावा कोई भी आपका डाउट हो तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। ये इनसे रिलेटेड बेसिक इंफॉर्मेशन है। थोड़ा सब्जेक्ट का मैं आपको बता दूं, जो भी सब्जेक्ट का आप भरना चाहते हो उस सब्जेक्ट का उस स्टेट का आपको नोटिफिकेशन पढ़ना पड़ेगा, तो ही कंफ्यूजन क्लियर होगा। बेसिक फंडा तो ये है, जो सब्जेक्ट आपने ग्रेजुएशन में दो या उससे अधिक साल के लिए पढ़ा हो वो आपका कोर सब्जेक्ट बन सकता है। कह रहा हूं मैं, बन जाएगा वो नहीं कह रहा हूं, बन सकता है। पोस्ट ग्रेजुएशन तो आप एक ही सब्जेक्ट में जैसे करते हैं, जैसे M A English, M A history, ऐसे आप करते हैं, तो वो जिस सब्जेक्ट में आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया वो एलिजिबल हो जाएगा। pgt टीचर बनने के लिए उससे पहले आपने पोस्ट ग्रेजुएशन से पहले क्या किया है, कॉम्बिनेशन मायने नहीं रखता है, वो मैटर नहीं करता है। क्लियर। अब tgt pgt की वैकेंसीज आ गई हैं, उसके लिए आप पढ़ने के लिए क्या कर सकते हैं, सबसे पहले तो आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसके अलावा इस ये जो आप वीडियो अभी देख रहे हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अभी, चलो मैं वैसे ही बता देता हूँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे, अभी ओपन नहीं कर पा रहा हूँ मैं वीडियो, उसके डिस्क्रिप्शन में जब आप जाओगे तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। नीचे एक हमने प्लेलिस्ट बनाई है अलग से, प्लेलिस्ट बनाई है अलग से, जिसमें सारे जितने भी आपके TGT PGT से रिलेटेड रूल्स यानी नियम हैं उन सबको लेकर हम वीडियोस बना रहे हैं, जिससे हर बच्चे का डाउट क्लियर हो सके, छोटी छोटी बातें जिनसे कंफ्यूजन होता है वो दूर हो सके। सिलेबस की पीडीएफ भी, मतलब सिलेबस की जो वीडियोस हैं वो भी उसी में है, सब सब्जेक्ट्स का सिलेबस आपके साथ शेयर किया जाएगा, अलग अलग सब्जेक्ट्स में क्या कॉम्बिनेशन होना चाहिए उसकी वीडियोस हैं। तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइएगा इस वीडियो के, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, बहुत बढ़िया प्लेलिस्ट है TGT PGT के रूल्स के लिए, वो क्लियर। इसके अलावा जो बच्चे पढ़ना चाहते हैं भाई, आप Adda twenty four seven dot com पर जाकर महापैक ले सकते हैं। मैं आज इसकी जानकारी अलग से शेयर करूंगा कि क्या है टीचिंग महापैक, टीचिंग महापैक क्या है वो मैं अलग से शेयर करूंगा। लेकिन महापैक के लिए आज आप तैयार रहें, दो साल के लिए मिल रहा है, मतलब डबल वैलिडिटी के साथ आया है बत्तीस सौ रुपये में। ठीक, कोड यूज करना है आपको वाई वन सेवन फोर, ये कोड यूज करेंगे तो दो साल के लिए बत्तीस सौ रुपये में मिल रहा है। बाकी bye bye, tata, take care, ध्यान रखिएगा अपना। कोई भी डाउट आपको आता है TGT PGT में, मेरे क्लैरिफिकेशन देने के बाद आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं।